Hi everyone, welcome to the class. So आज हम एक और बहुत इंपॉर्टेंट केस डिस्कस करने वाले हैं। इसका नाम है Hussainara Khatoon versus Home Secretary State of Bihar 1979 का केस है। ये बहुत Landmark Case है। क्यों? क्योंकि इसमें पीआईएल के बारे में बताया गया है, आपके Article 21 के बारे में बताया गया है, फ्री लीगल एड और स्पीडी ट्रायल और भी बहुत कुछ हैं और बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट्स भी हैं, जैसे who is the father of PIL, ये सबको पता है, but who is the mother of PIL ये भी हम डिस्कस करेंगे। चलिए देखते हैं। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें सबसे पहले देख लेते हैं। ये केस जो है डिसाइड हुआ था 9 मार्च 1979 को। ये केस टू जजेस बेंच केस रहा, जस्टिस पी एन भगवती और जस्टिस डी ए देसाई। तो इनका नाम आया तो मैं आपको बता दूं, हमारे जस्टिस पी एन भगवती को फादर ऑफ पीआईएल कहा जाता है। क्यों? ये टू जजेस बेंच केस रहा था, फिर भी इस केस को डिसाइड किया गया था इन दो जजेस के द्वारा, लेकिन जजमेंट डिलीवर किया था हमारे जस्टिस पी एन भगवती के द्वारा, इसीलिए इन्हें फादर ऑफ पीआईएल कहा जाता है। ये मैं इसलिए आपको स्पेसिफिकली बता रही हूँ क्योंकि एग्जाम में कई बार पूछ लेते हैं who is the father of PIL. और ये ऐसा केस था जिसमें सबसे पहली बार पीआईएल फाइल की गई थी, और ये पीआईएल किसके द्वारा फाइल की गई थी? एडवोकेट पुष्पा कपिला हिंगोरानी। और जो मैंने अभी आपको बताया who is the mother of PIL, तो सबसे पहले पीआईएल फाइल की गई थी इस केस के अंदर और ये इन्हीं के द्वारा की गई थी। आपको पता ही होगा कि पीआईएल क्यों फाइल की जाती है, नहीं पता है तो मेरी वीडियो देख लीजिएगा। चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर इस केस के अंदर कोर्ट ने एक रिट इशू की थी। कौन सी रिट थी? हैबियस कॉर्पस की। आपको पता ही होगा हैबियस कॉर्पस क्या होता है, टू प्रोड्यूस द बॉडी. अगर किसी को इलीगल डिटेन कर लिया है, मतलब इलीगल डिटेंशन के अगेंस्ट जो है कोर्ट ये रिट इशू करता है। अभी हम डिटेल में भी पढ़ेंगे। आगे देखिए Article 21 आपका right to life and personal liberty Article 21 के बारे में है। तो इसमें स्पीडी ट्रायल, आपको किसी भी कन्विक्ट पर्सन को या अंडर ट्रायल प्रिजनर जो भी है उसको स्पीडी ट्रायल दिया जाना चाहिए। अगर उसको स्पीडी ट्रायल नहीं मिलता है तो वो उसके फंडामेंटल राइट का इन्फ्रिंजमेंट माना जाता है। ओके, और फ्री लीगल एड कि भी हर व्यक्ति को जो भी जिसके अगेंस्ट कार्रवाई चल रही है, जो अंडर ट्रायल चल रहा है, अगर वो जिससे कानूनी जानकारी नहीं है या फिर उसके पास इतना पैसा नहीं है कि भी वो केस लड़ सके, तो स्टेट गवर्नमेंट की ड्यूटी बनती है कि वो उसे मुफ्त में लीगल सहायता जो है वो मुहैया करवाए। तो चलिए देखते हैं, अब इसको थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं क्या फैक्ट्स रहे थे, तभी आपको पता चलेगा कि hussainara khatoon कौन थी जिनके नाम पर ये केस था, जबकि पीआईएल तो हमारी पुष्पा कपिला हिंगोरानी ने फाइल की थी। चलिए देखते हैं, अब इस केस के फैक्ट्स को समझ लेते हैं। न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था जो बिहार जेल के बारे में था। उसमें बताया गया था बहुत सारे ऐसे प्रिजनर्स हैं जो अंडर ट्रायल हैं और बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनका आज तक ट्रायल स्टार्ट नहीं हुआ, बट स्टिल उन्होंने जेल में इतना समय बिता दिया, अगर उन्हें उस ऑफेंस की सज़ा दे दी जाती तो सज़ा भी बहुत पहले ख़त्म होकर वो रिहा भी हो जाते। तो इस न्यूज़पेपर का, इस न्यूज़ का ये असर हुआ कि मिस हिंगोरानी ने सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल फाइल की और कोर्ट ने स्टेट गवर्नमेंट को ऑर्डर किया कि आप अपनी जेल अथॉरिटीज़ में देखिए और प्रिजनर्स को कैटेगराइज करिए कि भी कौन ग्रेव ऑफेंस के अंदर पकड़े गए हैं, किनका ट्रायल अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ या किसका ट्रायल पेंडिंग पड़ा है। क्यों? क्योंकि स्पीडी ट्रायल मिलना सबका अधिकार होता है। अगर किसी को स्पीडी ट्रायल नहीं मिल रहा है या फिर फ्री लीगल एड नहीं मिल रही है तो ये आपके आर्टिकल 21 फंडामेंटल राइट जो है उसका इन्फ्रिंजमेंट माना जाता है। तो इस पीआईएल की वजह से कोर्ट ने हैबियस कॉर्पस की रिट इशू करी, habeas corpus to produce the body, कि भी उन सारे लोगों को कोर्ट में मतलब बारी बारी से लेकर आया जाए और अगर किसी का इलीगल डिटेंशन है तो उन्हें वहाँ पर रिहा किया जाए। तो इस कोर्ट के जजमेंट का ये असर हुआ, जो न्यूज़पेपर में कुछ नंबर्स लिखे हुए थे प्रिजनर्स के कि भी इनका अभी ट्रायल पेंडिंग है, इनका ट्रायल स्टार्ट नहीं हुआ, उन सबको तो रिहा किया ही गया, लेकिन उसके बाद भी अराउंड फोर्टी थाउजेंड ऐसे प्रिजनर्स थे जिनको इस जजमेंट का फ़ायदा पड़ा। क्यों? क्योंकि उन्हें गवर्नमेंट की तरफ से फ्री लीगल एड दी गई और उनका जो ट्रायल है वो स्पीडी ट्रायल पे चलाया गया। अब इसमें कोर्ट ने क्या बोला था वो भी देख लीजिए। को Supreme Court held right to a speedy trial is fundamental right, F R means fundamental right, तो it's fundamental right implicit in the guarantee of life and personal liberty enshrined in Article 21। तो आपसे अगर एग्जाम में पूछ ले कि भी स्पीडी ट्रायल आपके कौन से फंडामेंटल राइट में या फिर फ्री लीगल एड जो है वो कौन से फंडामेंटल राइट में है और ये कौन से केस में बोला गया है, तो ये सबके आंसर आपको मिल गए हैं। दूसरा, इसमें कोर्ट ने ये भी बोला था it's a state duty, state is duty bound to provide free legal aid to under privileged people, जो लोग मतलब जिनके पास पैसा नहीं है, जानकारी नहीं है, पिछड़े लोग हैं, जो भी हैं, तो उनको मुफ्त में कानूनी सहायता उपलब्ध करवाई। अब एक आखिरी सवाल और बच जाता है कि ये hussainara khatoon कौन थी। अब बिहार जेल में जिन प्रिजनर्स पर ये आर्टिकल छपा था उसमें बहुत सारे पुरुष थे और कुछ महिलाएं भी थी। तो वही जो अंडर ट्रायल थे प्रिजनर्स, उनमें जो कुछ महिलाएं थी उनमें से एक hussainara khatoon भी थी, जिनके नाम से ये केस पड़ा, Hussainara Khatoon versus home secretary state of Bihar. ये सारा था इस केस के बारे में, जितना भी इम्पोर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया है। अगर फिर भी किसी को कोई डाउट है या कोई सवाल है किसी का, वो मुझे कमेंट करके पूछे, मैं आपको आंसर करूँगी। And thank you for watching.